अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और समझते हैं उर्दू का अगला चैप्टर। ये जो चैप्टर है आप लोगों के टेंथ क्लास के उर्दू बुक का लास्ट चैप्टर है। उसके बाद आप लोगों का जो टेंथ क्लास के उर्दू के दरख्शा का बुक है वो पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। ये जो लास्ट चैप्टर है ये एक गीत है और गीत को आप लोग जानते ही होंगे, हमारे हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा मशहूर फेमस जो है वो गीत ही है। चाहे वो चप्पल सिलने वाला मोची से लेकर बड़े बड़े पोस्ट पर काम करने वाला इंसान क्यों ना हो, सभी लोग गीत गाते हैं। सबसे ज़्यादा पहले के ज़माने में औरतें शादी बारात में गीत गाया करती थी। ठीक है, तो ये जो गीत है यानी कि ये जो चैप्टर है इसके राइटर मुसन्निफ़ है salaammachhlishahri, यानी कि salaammachhlishahri ने ही इस गीत को लिखा है और हम लोग गीत को भी समझेंगे, उसका मैं खुलासा करूंगी। सबसे पहले salaammachhlishahri के बारे में जान लेते हैं। देखिए, salaammachhlishahri जो है ना, इनका असल नाम salaammachhlishahri नहीं है, इनका असल नाम रियल नेम जो है ना वो अब्दुल सलाम है। ठीक है, इनकी पैदाइश हुई है यूपी के जौनपुर के एक कस्बा मछली शहर, मछली शहर नाम का कोई एक गांव है, वहाँ पर इनकी पैदाइश हुई है और इसीलिए salaammachhlishahri के नाम से मशहूर हो गए क्योंकि ये मछली शहर नाम के गांव में पैदा हुए थे। ठीक है, इनका डेट ऑफ बर्थ है एक जुलाई उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी को। ये डेट ऑफ बर्थ है, एक जुलाई उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी को पैदा हुए और किस जगह पर, यूपी के जौनपुर के एक कस्बा मछली शहर में। ठीक है, salaammachhlishahri के वालिद का नाम यानी कि उनके पिताजी का नाम है अब्दुल रज़ाक और दादा का नाम है मोहम्मद इस्माइल। ठीक है, नज़्म निगार भी थे ये, मतलब नज़्म निगारी ही किया करते थे, कविता को लिखा करते थे salaammachhlishahri, और कभी-कभी गीत को भी लिख दिया करते थे। ठीक है, लेकिन ये रियल में नज़्म निगार ही है, कविता लिखा करते थे। ठीक है, इनकी कुछ नज़मों का नाम आप लोगों के बुक में दिया है, सड़क बन रही है, पी, पीतल का सांप, ये क्या है, इनकी नज़्म है, कविता है। उसके बाद से कुछ गीतों को भी, गीतों के किताबों को भी इन्होंने लिखा है salaammachhlishahri, जैसे कि पायल, बाजूबंद खेल जाए, तीन हीरे, ये क्या है, इनके गीत का मजमू है, यानी कि गीत का किताब है। ठीक है, salaammachhlishahri का इंतकाल हुआ है, यानी कि उनकी मौत हो गई है उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी को लाहौर में। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों के salaammachhlishahri के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है। अब मैं गीत को आप लोगों को पढ़कर बताती हूँ, इसका खुलासा करती हूँ। ठीक है, तो मैं आप लोगों का देखिए दरख्शा का बुक ले ली और निकालती हूँ ये गीत जो salaammachhlishahri लिखे हैं। ठीक है, लीजिए एक ही बार में आ गया। हाँ, तो देखते हैं कि कैसे salaammachhlishahri इस गीत में क्या-क्या बताने की कोशिश की है। देखिए, सबसे पहले लिखे हैं, जमुना की लहरें उठती हैं, कुछ कहती कुछ गाती हैं और गाते गाते सपनों की दुनिया में खो जाती हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जमुना नदी की जो लहरें हैं, जमुना एक नदी है, ठीक है, तो उसकी, उस नदी की जो लहरें हैं वो उठती है और वो अपने ज़िंदगी के फसाने को, दर्द दिल को, दास्तान को, लहरें को, लहरों के ज़रिए, अपने लहरों के ज़रिए क्या करती है, कहती है। और वो लहरें जो है ना वो कुछ गा कर, मतलब गा कर अपने नदी के ज़िंदगी के फसाने को बयान करती है, सभी लोगों को बताती है। देखते हैं जब जमुना की मतलब लहर चलती है तो उसमें से आवाज़ आती है, तो ऐसा लगता है कि वो जो लहरें हैं वो अपने नदी की, ठीक है, ज़िंदगी के दर्द दिल को, दास्तान को, फसाने को गा कर सुना रही हैं सभी लोगों को। क्या जाने क्या कह जाती है आकाश के हंसमुख तारों से, क्या जाने क्या सुन जाती है इस दुनिया के नज़ारों से। जमुना की लहरें उठती हैं, कुछ कहती कुछ गाती हैं और गाते गाते सपनों की दुनिया में खो जाती है। इसे बोल रहे हैं, इसमें बोल रहे हैं salaammachhlishahri कि पता नहीं ये जो जमुना की लहरें हैं, जमुना नदी की लहरें हैं, वो आसमान में जो हंसमुख तारे हैं, तारे जो स्टार हैं और जो कि बहुत ज़्यादा चमक रही हैं, उनसे क्या कह जाती है, कभी उछलती है कभी नीचे गिरती है, अपनी हरकत के ज़रिए पता नहीं उन तारों से क्या कहना चाहती है ये लहरें। और ये जो लहरें हैं इस दुनिया के दृश्य को, नज़ारों को देखकर चुपचाप सुनती रहती है। जमुना की लहरें उठती हैं, कुछ कहती कुछ गाती हैं, ठीक है। शीशे से भी नाजुक लहरों पर कितनी परछाइयाँ पड़ती है, जब ताजमहल कुछ कहता है मुमताज़ की सूरत हंसती है। जमुना की लहरें उठती है, कुछ कहती कुछ गाती है और गाते गाते सपनों की दुनिया में खो जाती है। इसमें ये बताना चाह रहे हैं salaammachhlishahri कि जो शीशा है जिसमें हम लोग अपना चेहरा देखते हैं, उस शीशे से भी नाजुक ये जमुना की लहरें है, उसमें भी हम लोगों की परछाई दिखाई देती है, उसमें भी हम लोगों का चेहरा दिखाई देता है। और ये सही बात है, नदी में अगर आप लोग जाकर झांकेंगे ना तो आप लोगों की बिल्कुल हूबहू शक्ल दिखाई देगा, उसमें परछाई आप लोगों को दिखाई देगा, ठीक है। तो वही बोल रहे हैं हम कि जहाँ जहाँ से ये जमुना की लहरें गुजरी हैं उन सभी चीज़ों की परछाई इन, इस लहरों पर पड़ी होंगी। अगर वो किसी पेड़ के नीचे से होकर गुजरी होंगी तो पेड़ की परछाई उस लहरों पर पड़ी होंगी, कोई पशु पक्षी उड़ रहा होगा उसकी परछाई उस लहरों पर पड़ी होगी, आसमान की परछाई उसमें पड़ी होगी। मतलब जिस जिस जहाँ जहाँ से ये जमुना की लहरें गुजरी है ना, वहाँ वहाँ की परछाई इस लहरों पर पड़ी होंगी। और यही जो लहरें हैं ताजमहल से होकर गुजरती है। ताजमहल आप लोग जानते हैं ना, शाहजहाँ ने बनवाया है अपनी बेगम मुमताज़ की याद में, ठीक है। तो वो ताजमहल से होकर जब ये जमुना की लहरें गुजरती हैं तो ताजमहल की भी परछाई उस लहरों में पड़ती है, ठीक है। और पड़ने की वजह से ऐसा लगता है कि वो ताजमहल कुछ कह रहा है। जब उसकी परछाई उस पर पड़ेगी लहरों पर तो क्या होगा, लहरें हमेशा चलती ही रहती है ना, बहती रहती है, तो उसके वजह से ऐसा लगता है कि ताजमहल कुछ कह रहा है। और उसको सुनकर जो मुमताज़ है वो हंस रही है, सुन जो भी बातें वो बोल रहा है उसको सुनकर समझकर मुमताज़ जो है वो हंस रही है। और इसके अलावा जो है एक और चीज़ इसमें salaammachhlishahri बता रहे हैं कि एक गीता नाम की लड़की रहती है, उसका एक आशिक रहता है जिसका नाम रहता है घनश्याम, ठीक है। घनश्याम जो गीता रहती है ना वो घनश्याम से हमेशा दूर दूर रहती है। तो घनश्याम जो है ना वो अपने महबूब गीता के लिए हमेशा बांसुरी बजाता रहता है और अपना दिल का फसाना बांसुरी के ज़रिए ही जाहिर करता है। तो उसके ज़रिए यही बताना चाह रहा है salaammachhlishahri कि जिस तरह घनश्याम अपने दिल का फसाना दर्द बांसुरी के ज़रिए क्या कर रहा है, जाहिर कर रहा है, बिल्कुल उसी तरह ये जो जमुना नदी है वो नदी लहरों के ज़रिए अपने दिल का फसाना जाहिर कर रही है, ठीक है, कुछ गा कर कुछ कह कर, ठीक है। मैं उन लहरों पर भेजूंगी जीवन के हज़ारों ख्वाब अभी, ये आंसू ये नाजुक कलिए ये चांदनी ये महताब अभी, आशाएं फना होकर भी जहाँ कुछ अमृत रस बहाती है, जमुना की लहरें उठती है कुछ कहती कुछ गाती है और गाते गाते सपनों की दुनिया में खो जाती है। इसमें ना ये औरत के ज़रिए कहा गया है, एक औरत है जो बोल रही है कि जमुना की जब लहरें उठी हैं तो एक ना एक दिन वो अपने मंजिल तक ज़रूर पहुंचेंगी। ये जो जमुना की लहरें हैं वो अपने मंजिल की तलाश में बहते जा रही हैं, ठीक है, एक ना एक दिन इनको मंजिल मिलेगा और इसीलिए मैं मैं इन लहरों को इन लहरों को क्या कर रही हूँ, अपनी ज़िंदगी के जो भी हज़ारों ख्वाब हैं जो मैंने देखे हैं, मेरे आंसू मेरी नाजुक कलियाँ जितने भी मेरे ख्वाब हैं उन इन लहरों को सौंप दे रही हूँ कि ताकि जब इनको अपनी मंजिल मिल जाएगी इन लहरों को, ठीक है, उस उस दिन मुझे भी अपनी मंजिल मेरे ख्वाब पूरे हो जाएंगे। मतलब ये जो लहरें हैं वो जहाँ से शुरुआत हुई है इनकी, ये लहरें चल रही हैं लगातार, तो इनको तो मंजिल तो मिलेगा ही, एक ना एक दिन वो समुंदर में जाकर मिलेंगे ही ये लहरें, ठीक है। जो नदी चलती आ रही है जमुना नदी, ये, ये जाकर मिलती है ना समुंदर में, तो वही बोल रही है कि ये जो लहरें चलती जा रही हैं उनके साथ मैं अपने ख्वाब को, जितने भी मैंने ख्वाब देखे हैं वो इनको सौंप दे रही हूँ ताकि जब इनको अपना मंजिल मिल जाए तब मुझको वो ख्वाब पूरा हो जाए, मेरा भी मंजिल मिल जाए। और आशाएं फ़ना होकर भी इन लहरों को, मतलब इन लहरों को नहीं मालूम कि इनको कब मंजिल मिलेगा, ये ना उम्मीद होकर भी मतलब इनके अंदर आशा है, इनका उम्मीद जो है वो फ़ना हो गया है, ख़त्म हो गया है, लेकिन फिर भी इनके अंदर आशा है। और क्या हो रहा है कि वो उस आशा में वो अमृत रस क्या कर रही हैं, बहाते जा रही हैं, ठीक है। मतलब वो ना उम्मीद होकर भी, उनको उम्मीद नहीं है कि हमें मंजिल मिलेगी, ना उम्मीद होकर भी उनके अंदर एक ना एक उम्मीद झलक रही है और उसमें क्या कर रही है, वो अमृत रस बहा रही है। जमुना की लहरें उठती है कुछ कहती कुछ गाती है, जमुना की लहरें उठती है कुछ कहती कुछ गाती है और गाते गाते अपने सपनों की दुनिया में खो जाती है। तो ये हो गया आप लोगों का गीत कंप्लीट। गीत का तशरीह कर दी मैं, समझ में आ गया। अब पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट, फिर मैं इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर को आप लोगों को बताती हूँ, ठीक है, ले लीजिए। अब चलिए जरा इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर को देख लेते हैं। स्टार्ट होता है आप लोगों का मारूजी सवालात से, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से। सबसे पहला सवाल है, salaammachhlishahri किस सिन्फ़ शायरी के शायर हैं?
तो salaammachhlishahri नज़्म निगार है, नज़्म लिखा करते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी है नज़्म, सी में है नज़्म, लगा दीजिएगा, गीत मत लगाइएगा क्योंकि उनका मेन पेशा जो है वो नज़्म लिखना है, भले ही वो गीत लिखा करते थे, ठीक है, लेकिन उनका मेन पेशा कौन है, नज़्म लिखना, तो ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। दूसरा सवाल है, जमुना नदी हमारे मुल्क के किस सूबा से ज़्यादा गुजरती है? तो जमुना नदी जो है उत्तर प्रदेश से होकर ज़्यादा गुजरती है, यूपी लगा दीजिएगा, ऑप्शन नंबर ए अलिफ में है। तीसरा सवाल है, ताजमहल किस मुग़ल बादशाह ने तामीर करवाई थी? तो ताजमहल ने ताजमहल को शाहजहाँ ने तामीर करवाई थी, शाहजहाँ ने बनवाई थी, तो ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अब बात आती है चार नंबर सवाल की, ज़ेल के शेर का दूसरा मिसरा पूरा कीजिए। क्या जाने क्या कह जाती है, उसके बाद क्या है, आकाश के हंसमुख तारों से, तो यहाँ पर लिख दीजिएगा आकाश के हंसमुख तारों से, पूरा कर देना है मिसरा को। पाँच नंबर सवाल है, आकाश का मुतरादिफ लफ्ज़ जेल में कौन है? यानी कि आकाश का पर्यायवाची शब्द, ठीक है, तो वो है आसमान। आकाश बोलिए या फिर आसमान बोलिए, बात तो एक ही है, तो ऑप्शन नंबर डी दाल लगा दीजिएगा। अब बात आती है मुख्तसर सवालात की, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न की। सबसे पहला सवाल है, salaammachhlishahri की ज़िंदगी पर पांच जुमले लिखिए। salaammachhlishahri की ज़िंदगी, उनके हालात और ज़िंदगी के बारे में पांच सेंटेंस में लिख देना है आप लोगों को। दूसरा सवाल है, मुग़ल बादशाह शाहजहाँ ने ताजमहल क्यों तामीर करवाई थी? तो अपनी बेगम की याद में। और क्यों तामीर करवाई थी? क्योंकि उनकी जो बेगम है मुमताज़, वो इंतकाल करने वाली थी, मरने वाली थी, तो उन्होंने कहा था कि हमारी याद में कुछ ऐसा मतलब बनाइए जो दुनिया को याद रहे, तो वही शाहजहाँ ने अपनी बेगम मुमताज़ की याद में ताजमहल को बनवाया था, ठीक है। तीसरा सवाल है, गीत लिखने वाले चार मुस्लिम शायरों के नाम बताइए। तो गीत लिखने वाले चार मुस्लिम शायरों के मैं नाम लिख दी हूँ। एक है वसीम बरेलवी, दूसरा है बेकल उत्साही, ज़ुबैर रिजवी, salaammachhlishahri, चारों का नाम मैं लिख दी हूँ, ठीक है। अब बात आती है चार नंबर सवाल की, इस नज़्म में शायर ने किसको बंसी बजाते हुए पेश किया है? ये जो नज़्म है इसमें शायर ने गीता का आशिक जो है घनश्याम को बंसी बजाते हुए पेश किया है। घनश्याम क्या करता रहता है? अपने महबूब गीता के याद में बंसी बजाते रहता है, ठीक है। पाँच नंबर सवाल है, आशाएं फ़ना होकर क्या बहाती है? तो आशाएं फ़ना होकर अमृत रस बहाती हैं, ठीक है। अब बात आती है तवील सवालात की, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की। सबसे पहला सवाल है, salaammachhlishahri की शायरी और हालात ज़िंदगी पर एक मजमून लिखना है। ऐसे लिखना है salaammachhlishahri के हालात व ज़िंदगी पर, ठीक है। दूसरा सवाल है, शायर अपनी नज़्म जमुना की लहरें उठती हैं में क्या कहना चाहता है, तफसील से लिखिए। जमुना की लहरें उठती हैं, इसका खुलासा करना है आप लोगों को, इसमें शायर जो है वो क्या बताना चाहते हैं लोगों को, ठीक है। तीसरा सवाल है, मंदरजा ज़ैल लफ्ज़ों से जुमले बनाना है। आप लोगों को यहाँ पर कुछ लफ्ज़ों दिया है, लहरें, नज़ारे, नज़ारों, हसीन, सूरत, फ़ना, नाजुक, चांदनी, ख्वाब, परछाइयाँ, जुनून, जी जीवन, ठीक है, इस सब का क्या करना है आप लोगों को, सेंटेंस में चेंज कर देना है, ठीक है। लहरें हैं तो जमुना की लहरें उठती हैं, इस तरह सेंटेंस में लिख देना है, ठीक है। तो ये आप लोग खुद से लिख लेंगे। चार नंबर सवाल है, उर्दू में गीत के इर्तिक़ाए पर रोशनी डालिए, गीत का मतलब विकास कैसे हुआ ये आप लोगों को बताना है। ये लास्ट सवाल था और इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 38 कंप्लीट होता है और उसके साथ साथ आप लोगों का दरख्शा का बुक पूरी तरीके से कंप्लीट होता है। तो यहाँ तक मैं आप लोगों को 38 यानी कि पूरा एक दरख्शा का बुक पढ़ा दी। आप लोग अच्छे तरीके से तैयारी कीजिए और अच्छे तरीके से जाकर आप लोग एनुअल एग्ज़ाम में एग्ज़ाम दीजिए, ठीक है। बेस्ट ऑफ लक आप सभी को एनुअल एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। तो इस चैप्टर से रिलेटेड अभी भी कोई कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, लाइक कीजिए वीडियोज़ को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।